उच्छे हिमाल्या छेत्रों में कई ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो स्वास्ते वल्दक होने के साथ साथ विविन बिमारियों में कारगर साबित होती है वर्तमान समय में बालू के जड़ने सीर में डंडरफ की समश्या से लेका बालू की ग्रोथ धीमी होने में कई लोग परिशान है खास तोर पर महिलाओं में बालू के तूटने की समश्या वनी रहती है इन समश्याओं से निजात पाने के लिए तरत्रव के उप्चार किये जाते हैं उत्राखंड के परवतिया छेत्रों में एक ऐसी दुल्लब जड़ी बूटी है जो बालू को स्वस्ते वा तंदरुस्त बनाए रखने के लिए कारगर साबित है इसका परियोग हिमालिये छेत्रों में रहने वाले लोग पारंपरी ग्रूप से कलते आ रहे हैं इस उसदिया पादप का नाम है बाल चड़ी उच्छी हिमालिये पादप सूथ संस्तान की असिस्टेंट प्रोफिशर डॉक्टर बिजाई लक्षमी तुर्वेदी का कहना है कि बाल चड़ी उच्छी हिमालिये इलाकों में पाये जाने वाली औसदिया पौदा है बताती है कि इसका महत्वपूर कॉंपोनेंट सिखोनीन है जो लाल डाई की तरह दिखता है यो बालू के लिए लाबदायक इसलिए है क्योंकि यो तेल के साथ मिलकर पूरी तरह पिगल जाता है जिससे कि यो बालू के जड़ों तक पहुंच जाता है बाल चड़ी के पौदे के हर भाग में एंटी आक्सिडेंट पचूर मात्रा में पाया जाता है फिर वो पौदे के उपरी से लेकर निचला हिस्सा जड़ की क्यों न हो डॉक्टर बिजय लक्षमी जानकारी देते हुए बताती है कि इसमें रिजनरेटिंग पावर एंटी आक्सिडेंट होने के कारण हेयर ग्रोथ के लिए बहतर है बताती है कि यो बालू के तूटने की समश्या से भी निजात दिलाने में कारगर साबित होता है कहती है कि हिमालिया छेतरों में इसे केवल बालू के लिए ही नहीं बलकि बुखार, गले में दर्द, जीब में इंफेक्शन होने पर भी परियोग में लाया जाता है डॉक्टर बिजालक्षमी तुर्वेधी बताती है कि इसका परियोग मेडिशनल के अलावा फूट कलरिंग के लिए भी किया जाता है कहती है कि यूरोपियन देशु में नैचरल रेड फूट कलर के लिए यह परियोग में लाया जाता है जो आप कह रहे हैं उसका बैग्यानिक नाम पहुं कहें तो अर्णी विया बैंतमी है और यह उच्छी माली छेत्रों में ही होती है इसका इंडेयन मालाया के दर हम बात करें पो तरह को से इंपॉर्टेंट कॉंपोनेंटक इसमें एक डाइ होती है लाल रन्की जिसको मैं उत्तलि बात करें तो यह सिखो निं जो डाइं है इसका इम्पोर्टेंट थेराप्यूटिक मानी जाती है कि इसकी विशेष्टा है कि ये तेल के साथ जो है वो पिगल जाती है और कि तेल के साथ मिला के जब हम उसको बानों में लगाते हैं तो ये बिलकुल बालों के जड़ों तक पहुंचाती है और ये जो पौदा है चाहे इसकी जड़ हो चाहे इसकी पत्तियां हो चाहे इसके मि तो जो new hair growth है उसके लिए ये अच्छे ही होंगे इसके आब आप कही सारे folk system में है चाहे उत्रा ठंड के हूँ कश्मीर हिमालया के हूँ या दूसरे हिमालया रिजियन के हूँ उन folk system में सिफ बालों के लिए ही नहीं बलकि अन्यरों जैसे बुखार के लिए और गले में धर्द होता है उसके लिए जीव में इंफेक्शन के लिए और इवन जो काडियक जो डिजीज है उनके लिए इसको यूज किया जाता है और सिफ मेडिसिनली ही नहीं बलकि इसको जो food coloring agent के रूप में भी बहुत सारे इशली जो विदेशों में हैं European countries में वहां पर इसको as a food को red color देने के लिए भी जो है natural dye के तरह यूज के लिए लोकल 18 के लिए शीनगा गड़वाल से कमल पिमूली के रिपोर्ट